आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Nokia 235 4G में call recording के बारे में। अब वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो एक प्लेलिस्ट का पार्ट है जहां पर मैं इस फ़ोन के बारे में बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस कर रहा हूं। तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप लोग प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना और आपको इस फ़ोन के बारे में और भी कई सारी चीज़ों को जानने का मौका मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और बात करते हैं इस फ़ोन में call recording के बारे में। सबसे पहली बात तो ये कि इस फ़ोन में कोई भी ऑटोमेटिक call recording नहीं है, मतलब कि आप ऐसा कुछ भी सेटिंग नहीं कर सकते हैं कि आपने वो इनेबल कर दिया और जब भी आप कॉल करेंगे किसी को तो वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएगा। तो इस तरह का कोई भी सेटिंग इसमें नहीं है। इस फ़ोन में आपको मैनुअल call recording का ऑप्शन मिलता है, मतलब कि जब भी आप कॉल रिकॉर्ड करना चाहें तो आपको खुद से call recording स्टार्ट करना पड़ेगा। तो अब call recording इसमें काम कैसे करता है? जब भी आप किसी पर्सन को इस फ़ोन से आप कॉल करेंगे तो जब तक रिंग हो रहा है तब तक आपको call recording स्टार्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। जैसे ही सामने वाले पर्सन ने कॉल रिसीव किया उसके बाद ही आपको call recording का ऑप्शन मिलेगा। Call recording इनेबल करने के लिए आपको इस बटन को प्रेस करना पड़ेगा और यहाँ पर प्रेस करते ही आपको स्टार्ट call recording का ऑप्शन मिल जाएगा। उसे जाकर आपको सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद call recording आपका स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप call recording एंड करना चाहते हैं तो भी आप उसी तरह से कर सकते हैं, आपको उसी ऑप्शन में जाना होगा और वहाँ पर आपको call recording स्टॉप करने का ऑप्शन मिल जाएगा। Call recording टेस्ट करते टाइम मैंने एक दो चीज़ें नोटिस की है। सबसे पहली बात तो ये कि जैसे ही आप लोग call recording स्टार्ट करते हैं तो सामने वाले पर्सन को कुछ भी बीप साउंड या call recording स्टार्ट होने का कुछ नोटिफिकेशन इस तरह का कुछ भी सुनाई नहीं देता है। तो मैंने जो टेस्ट किया उसमें मुझे तो सुनाई नहीं दिया था ऐसा कुछ भी। हाँ, लेकिन चूंकि ये एक कीपैड फ़ोन है तो जैसे ही आप लोग बटन प्रेस कर रहे होंगे call recording स्टार्ट करने के लिए तो वो बटन प्रेस करने का जो टिक टिक साउंड है वो सामने वाले पर्सन को सुनाई देगा। तो कुछ इस तरह से हम लोग Nokia 235 4G में call recording कर सकते हैं। अब अगर आपको इस फ़ोन के बारे में और चीज़ें जाननी है तो आपको एंड स्क्रीन पर प्लेलिस्ट दिख रहा होगा, वहाँ पर से आप लोग सारी वीडियो को देख सकते हैं और वहाँ पर मैंने बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस किया है इस फ़ोन के बारे में, तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना।